हेलो दोस्तों, आपका YouTube चैनल में स्वागत है और आज की इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ tense के बारे में, ठीक है। अगर आप tense अच्छे से पढ़ लेते हैं, मैं गारंटी लेता हूँ अगर आप मेरा फुल कोर्स कर लेते हैं, जो कि मैं आपको फ्री में कराने वाला हूँ, अगर आप पूरा tense कर लेते हैं और तीन चार टॉपिक और है जो ग्रामर का काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है, अगर आप वो कर लेते हैं मेरे साथ, ठीक है, तो आप पक्के से इंग्लिश बोल पाएंगे, इसका गारंटी मैं लेता हूँ, आप इंग्लिश बोल पाएंगे। लेकिन आपको दिल से मेहनत करनी होगी, ठीक है, क्योंकि मैं वहाँ पे आपको आके नहीं लिखवा सकता कुछ भी, ठीक है, आपको खुद कॉपी पेन निकालना होगा और प्रैक्टिस करना होगा, ठीक है। तो आपको इंग्लिश बोलने से पहले आपको इंग्लिश लिखना होगा, ठीक है ना। अगर आप जितना ज़्यादा इंग्लिश लिखेंगे ना, उतना अच्छा इंग्लिश आप बोल पाएंगे, ठीक है। तो मैं आपको तीन चार टॉपिक कराऊंगा ग्रामर का, जिसके हेल्प से आप इंग्लिश बोल पाएंगे, वो भी एकदम प्योर प्योर इंग्लिश ग्रामर, ठीक है ना। कहीं पे भी आपका कोई एरर नहीं होगा। अगर आप कोई गवर्नमेंट जॉब का भी तैयारी कर रहे होंगे ना, तो वहाँ पे भी आपका काम आएगा, क्योंकि वहाँ पे जो कॉमन एरर पूछे जाते हैं ना, वो ग्रामर से ही पूछे जाते हैं, तो वहाँ पे भी आपको ये फ़ायदा देगा, ठीक है ना। तो देखिए, मैं यहाँ पे आपको ये सब नहीं बताने वाला हूँ कि tense के कितने टाइप होते हैं, ये सब आपको पता है। tense के ती-, तीन टाइप होते हैं, पहला होता है प्रेजेंट, पास्ट, फ्यूचर, ये तो सबको पता है। और सबके अपने अपने चार टाइप होते हैं, यानी present tense के चार टाइप होते हैं, पास्ट tense के चार टाइप और फ्यूचर tense के चार टाइप, आपको सब कुछ पता ही है। तो मैं आपको आज present tense का पहला टाइप आपको आज डिस्कस कराने वाला हूँ, जो है simple present tense. हर एक वीडियो में मैं एक एक tense उठाता जाऊंगा और उसको सॉल्व करता जाऊंगा और इसका example कराता जाऊंगा, जिसके हेल्प से अगर आप उसका पहचान और स्ट्रक्चर याद रखते हैं तो आप कोई भी ट्रांसलेशन है ना आसानी से आसानी से बोल पाएंगे। देखिए, आपका मेन प्रॉब्लम कहाँ पे आता है कि आप इंग्लिश, देखिए इंग्लिश आप लोग क्यों नहीं बोल पाते, क्योंकि आप बचपन से ही Hindi सुनते आ रहे हैं, Hindi बोलते आ रहे हैं, ठीक है ना। तो देखिए, कुछ बच्चे सोचते हैं कि सर अगर ग्रामर के हेल्प से मैं इंग्लिश बोलूँगा तो काफ़ी लेट हो जाऊँगा, जब तक मैं Hindi सोचूंगा फिर उसका इंग्लिश करूँगा तो बहुत टाइम लग जाएगा। तो देखिए, ये तरीका एकदम परफेक्ट है और एकदम आप प्योर प्योर इंग्लिश आप जो बोल पाएंगे वो होगा आपका, ठीक है ना। कोई आपको वहाँ पे गलत नहीं बोल सकता है। लेकिन ये कब होगा, जब आपका गैपिंग कम होगा। जैसे आप कोई चीज़ देखें, आपको तुरंत उसका इंग्लिश आपके दिमाग में, जैसे आप दरवाजे को देखें तो उसका इंग्लिश आपके दिमाग में आ जाना चाहिए, डोर, ऐसे एकदम कुछ सेकंड में आपके दिमाग में आ जाएगा। वो कब होगा, जब आप प्रैक्टिस करेंगे ज़्यादा से ज़्यादा। तो आप Hindi सोचें तुरंत उसका इंग्लिश निकाल लेंगे। जब आप प्रैक्टिस करेंगे ना तो ये खुद ब खुद होगा, वो मैं करवाऊंगा, ठीक है। तो चलिए आज ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करते, आज वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो आज के इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ simple present tense के बारे में, ठीक है। तो आप लोग का हेडिंग दे दीजिएगा simple present tense, ठीक है, simple present tense, ठीक है। इसके बारे में आज हम लोग जानने वाले हैं, जो कि आपका present tense का ये फर्स्ट टाइप है, ठीक है। present tense का आपका फर्स्ट टाइप है, तो इसको आज हम लोग देखने वाले हैं। simple present tense क्या होता है, सबसे पहले हम लोग जानेंगे कि इसका पहचान क्या होता है।
अगर कोई भी Hindi अगर आपके सामने लिखा होगा तो आप लोग कैसे पहचानेंगे कि वो present tense का और present tense है और वो simple present tense ही है। तो देखिए सबसे बड़ा आपको मैं चीज़ बताता हूँ, जब भी आपको है, ठीक है, है बोलूँ या फिर ह बोलूँ, ठीक है, ठीक है, है से अच्छा होगा आपको ह समझिए। अगर आपको कोई भी ह का फॉर्म दिखेगा लास्ट में, सेंटेंस के लास्ट में, यानी वाक्य जो होता है आपका Hindi का वाक्य, उसके अंत में अगर आपको ह दिखता है, ठीक है, तो आप लोग समझ जाएंगे कि वो present tense का है। लेकिन present tense का भी तो चार टाइप होता है, लेकिन उस चारों में से कौन सा होगा, जब आप सिंगल सिंगल पढ़ेंगे, जैसे आज मैं आपको फर्स्ट टाइप करा रहा हूँ present tense का, तब आप वहाँ पे समझ जाएंगे। तो पहले आप ये समझिए कि present tense कैसे पहचानेंगे। जब भी आपको ह दिखेगा लास्ट में, यानी ह का कोई फॉर्म दिखेगा, जैसे बोलेंगे मैं जानता हूँ, तो लास्ट में क्या दिखा आपको, हूँ। तो देखिए मैं लिख के दिखा रहा हूँ यहाँ पे हूँ, तो यहाँ पे आपको देखिए ह का ही तो फॉर्म है, ये हूँ ह से ही तो बना है, तो आपको ये ह दिख गया, यानी ये present tense तो है, इतना तो आपको समझ में आ गया ये present tense है। लेकिन आपको यहाँ पे ये पता लगाना होगा ये present tense में कौन सा है, मतलब present tense का भी तो चार टाइप होता है, ठीक है, present tense का भी चार टाइप होता है, तो ये कौन सा है वो आपको पता चल जाएगा। जब आप पूरा वीडियो देख लेंगे ना तो आपको वहाँ पे कोई भी डाउट नहीं रहेगा। तो आप पहले ये समझ लीजिए। और देखिए जब पास्ट tense होगा तो आपको थ का कोई फॉर्म मिलेगा, जैसे वो वह जा रहा था, वह जाता है, तो आपको लास्ट में जाता, सॉरी जाता था, ठीक है, वह जाता था, वो जा रहा था, इस टाइप का आपको मिलेगा। तो लास्ट में आपको थ का कोई फॉर्म मिलेगा, तो आप लोग समझ जाएंगे कि वो पास्ट tense का है, ठीक है। और देखिए गौ का अगर आपको फॉर्म मिलेगा, जैसे मैं दरभंगा जाऊंगा, मैं पटना जाऊंगा, कहीं भी जाऊंगा आऊँगा, कुछ भी रहेगा, तो लास्ट में आपको गौ दिखेगा, गौ का कोई फॉर्म दिखेगा, ठीक है। गौ, गौ का फॉर्म का मत, कहने का मतलब ये है कि गौ का फॉर्म बहुत सारा हो सकता है, गा गे गी पूरा हो सकता है। और था लिखने का मतलब ये है कि था थे थी सब हो सकता है, ठीक है। तो देखिए आज मैं बताने वाला हूँ पहले आपको simple present tense के बारे में। तो देखिए इसका पहचान हम लोग पहले जान लेते हैं, ठीक है। पहचान जानने के बाद ये थोड़ा आसान हो जाएगा आप लोगों के लिए। कैसे पहचानेंगे कि कोई वाक्य जो है वो simple present tense का वाक्य है, ठीक है। तो उस वाक्य के अंत में आप देखेंगे सही से, अगर आप वाक्य के अंत में जाएंगे तो आपको सही से आप देखेंगे तो आपको पता चलेगा कि उसके लास्ट में आपको देखने को मिलेगा कि उसके लास्ट में आपको मिलेगा ता है, ठीक है, ती है और ते है, ये आपको उसके लास्ट में देखने को मिलेगा। किसी भी सेंटेंस के अगर एंडिंग अगर इससे हो रहा है तो आप लोग समझ जाएंगे कि वो simple present tense का ही एक example है। अब उसको ट्रांसलेट कैसे करेंगे, तो पहले मैं आपको इस पर example एक दिखा देता हूँ जिससे आपका कंसेप्ट क्लियर हो जाएगा। जैसे मैं बोलता हूँ, एक सिंपल example मैं ले रहा हूँ यहाँ पे, जैसे मैं बोलता हूँ मैं मैं जानता हूँ। तो देखिए ता है लास्ट में मिल रहा है, ये देखिए है का फॉर्म है, ये नहीं सोचिएगा यहाँ पे आप सर है लिखे यहाँ पे हु है, तो ये है ही का फॉर्म है तो प्रेजेंट हो जाएगा, ठीक है। तो लेकिन यहाँ पे आपको फोकस करना है, यहाँ पे देखिए ता मिला ना, अब देखिए जैसे लिखूंगा मैं वह, वह सोचती है, सिंपल, वह सोचती है, तो लास्ट में देखिए ती है मिला, यहाँ पे भी ती है, इसका मतलब ये simple present tense है। अगर आप ये पहचानना सीख गए एक एक tense का, तो फिर आपको इंग्लिश बोलने से कोई नहीं रोक सकता है। तो इसके लिए आपको थोड़ा सा प्रैक्टिस करना पड़ेगा, ठीक है ना, तब आप आसानी से कर पाएंगे। तो देखिए अब इसको ट्रांसलेट कैसे करेंगे, ट्रांसलेट करने के लिए इसका एक स्ट्रक्चर होता है जो मैं आपको दे रहा हूँ, जिसके हेल्प से आप आसानी से ट्रांसलेट कर पाएंगे। इसका स्ट्रक्चर होता है सब्जेक्ट प्लस भी वन या भी फाइव प्लस ऑब्जेक्ट। ये आपका सब्जेक्ट है, ये आपका ऑब्जेक्ट है, ये आपका सब्जेक्ट और ये आपका ऑब्जेक्ट है, और ये आपका, ये दोनों जो है वो आपका वर्ब है, वर्ब फॉर्म्स है, ठीक है ना। ये भी वन है यानी वर्ब का फर्स्ट फॉर्म है, ये वर्ब का फिफ्थ फॉर्म है। ये कैसे बनता है, तो वर्ब का जो भी फॉर्म आप देखते हैं ना जनरली, ठीक है, बुक में आप उल्टाएंगे, ग्रामर का बुक होगा आपके पास, उसमें जाएंगे आप वर्ब फॉर्म से उल्टाएंगे, वहाँ पे आपको मिल जाएगा वर्ब का फाइव फॉर्म। तो वर्ब का जो फिफ्थ फॉर्म कैसे बनता है, तो भी वन में एस या ई एस जोड़ने से वर्ब का फिफ्थ फॉर्म बन जाता है, ठीक है ना। तो देखिए कहाँ पे वर्ब का फिफ्थ फॉर्म लगाना है, कहाँ पे फर्स्ट फॉर्म लगाना है, वो मैं भी आपको बताऊंगा, ठीक है। कहाँ पे भी वन यूज़ करना है, कहाँ पे भी फाइव यूज़ करना है। तो एक सिंपल सा चीज़ आपको याद रखना है कि जब भी आपको ये सब दिखेगा, ही सी इट, ठीक है, ही सी इट, या फिर आपको कोई सिंगल नेम दिखेगा, अभी मैं आपको बताऊंगा कि सिंगल नेम किसको बोलते हैं, ठीक है ना। ये सब अगर आपको कभी भी दिखेगा तो इस सब के साथ आप हमेशा भी फाइव का यूज़ करेंगे। किसका यूज़ करेंगे? भी फाइव का, ना कि भी वन का। तो आप बोलेंगे सर आप ये बताइए कि भी वन कहाँ पे लगाएंगे, तो देखिए ये सब के अलावा जो भी आपको दिख जाए वहाँ पे आंख मूंद के आपको भी वन लगा देना है, ठीक है। अब देखिए सिंगल नेम के बारे में थोड़ा सा आपको मैं बता देता हूँ, बच्चे यहाँ पे कंफ्यूज करते हैं कि सिंगल नेम क्या होगा। तो देखिए सिंगल नेम में आपका सिर्फ एक ही नाम आएगा, जैसे कि मोहन, रोहन, कोई भी नाम सिंगल रहेगा। लेकिन अगर कोई नेम आपको ऐसा मिल जाता है मोहन एंड रोहन, इस टाइप का अगर आपको कुछ मिलता है तो ये सिंगल नेम में नहीं आएगा, ये सिंगल नेम नहीं हो सकता है। सिंगल नेम खुद ब खुद सिंगल रहेगा, एंड के साथ जुड़ा नहीं होना चाहिए। अगर एंड के साथ जुड़ा है तो वो सिंगल नेम में नहीं आएगा, यानी इसके साथ क्या लगाऊंगा, भी वन लगाऊंगा, और इस दोनों के साथ क्या आएगा, भी फाइव आएगा।
ठीक है ना। एकदम बेसिक मैं बता रहा हूँ आपको, अगर ये आप समझ जाते हैं तो आप इंग्लिश आसानी से बोल पाएंगे, इसका गारंटी मैं ले रहा हूँ, ठीक है ना। वीडियो थोड़ा लंबा बन जाएगा, प्लीज़ आप वीडियो देखें। अगर आप इंग्लिश नहीं बोल पाते हैं तो आप नीचे कमेंट में बोल सकते हैं मुझे कुछ भी, लेकिन पहले आप एक बार मेरा फुल कोर्स कर लें, अगर उसके बाद आप इंग्लिश नहीं बोल पाते फिर आप बोलिएगा, लेकिन आपको थोड़ा सा प्रैक्टिस करना ही होगा, ठीक है ना। तो देखिए मैं इसी एग्जाम्पल को अभी ट्रांसलेट करके आपको मैं दिखाता हूँ। जैसे मैं जानता हूँ इसका इंग्लिश क्या होगा, ठीक है, मैं जानता हूँ, यहाँ पे मैं लिख दूँ या फिर यहीं पे मैं ट्रांसलेट कर देता हूँ आपके सामने, ठीक है। यहाँ देखिए कैसे करेंगे, तो पहले सब्जेक्ट खोजिए, सब्जेक्ट क्या होता है। तो देखिए सब्जेक्ट वो होता है जो काम करता है, ठीक है ना, जो काम करे वो होता है सब्जेक्ट। तो मैं जानता हूँ इसमें जान कौन रहा है, मैं, तो मैं हो गया आपका सब्जेक्ट। और ऑब्जेक्ट उसको बोलते हैं जिस पे सब्जेक्ट जो काम करेगा, जिस पे इफेक्ट पड़ेगा वो होगा ऑब्जेक्ट। जैसे एक मैं एग्जांपल देता हूँ कि मोहन एक आम खाता है, ठीक है, तो आम कौन खा रहा है, मोहन, तो काम कौन कर रहा है, मोहन, तो मोहन आपका सब्जेक्ट हो जाएगा। और ऑब्जेक्ट कौन होता है जिस पे इफेक्ट पड़ता है, जो सब्जेक्ट काम करेगा और जिस पे इफेक्ट पड़ेगा वो होगा आपका ऑब्जेक्ट। यानी मोहन जो आम खा रहा है तो इफेक्ट किस पे पड़ रहा है, आम पे, क्योंकि आम धीरे धीरे कम हो रहा है, ठीक है, या फिर आम खत्म हो रहा है, तो क्या होगा, इफेक्ट किस पे पड़ा, आम पे, यानी मैंगो पे, तो मैंगो यहाँ पे आपका ऑब्जेक्ट हो जाएगा। ऐसे आप पहचानेंगे। और वर्ब तो आपको पता ही है, जिसके अंत में ना लगा रहता है, जैसे जानना, सोचना, दौड़ना, जाना, आना, अंत में ना लगा रहेगा, ठीक है। और सेकेंड चीज़, अगर आपको कभी, अगर आपको वर्ब पूरा पूरा पहचानना है तो दो चीज़ आपको याद रखना है। पहला तो ना लगा होगा लास्ट में, और जिसको करने में समय लगेगा, जैसे पढ़ने में समय लगता है तो पढ़ना वर्ब है, सोचने में समय लगता है सोचना वर्ब है, सोने में समय लगता है तो सोना वर्ब है। और फिर मैं आपको और क्या दूं, जैसे जाना, जाना में लास्ट में ना है और जाने में समय लगता है, आना, आने में समय लगता है और लास्ट में ना है। ये दो चीज़ अगर आप फोकस करेंगे तो आप वर्ब आसानी से फाइंड कर लेंगे, ठीक है। तो देखिए मैं का इंग्लिश क्या होता है सबको पता होगा, आई होता है, तो आई लिख दिया मैंने, ठीक है। अब देखिए आई के साथ क्या लगाऊं, भी वन या भी फाइव लगाऊं, तो यहाँ पे देखिए जो मैंने आपको दिया है, यहाँ पे आई आपको कहीं पे दिख रहा है, ही सी इट और सिंगल नेम है, आई है कहीं पे नहीं है, यानी भी फाइव तो नहीं लगेगा, यानी भी वन ही लगेगा। तो जानना का इंग्लिश होता है नो, क्या होता है, नो, के एन ओ डब्ल्यू। ये जो के है वो आपका साइलेंट है, इसको हम लोग पढ़ते हैं नो। अगर आपको पढ़ने में इसको दिक्कत हो रहा है तो आप लोग इसको क्या पढ़ते हैं, नो पढ़ते हैं, तो सेम इसको ही आप प्रोनाउंसिएशन ऐसे ही करेंगे, इसको ही नो पढ़ेंगे आज से, ठीक है। तो ऐसे बनाएंगे, तो मैं जानता हूँ कि इंग्लिश क्या होगा, I know, एकदम सिंपल। तो आपको थोड़ा मोड़ा वर्ड मीनिंग जो है वो आपको मैं वीडियो में जो नया नया वीडियो बनाऊंगा तो मैं नया नया कोशिश करूंगा वहाँ पे वर्ड मीनिंग लेने का। वैसे आप घर पे ही प्रैक्टिस कर सकते हो नया नया वर्ड मीनिंग लेने का, ठीक है, ले लेके अपने से ट्राई कर सकते हैं। जैसे यहाँ पे देखिए नेक्स्ट एग्जाम्पल मैं आपको ट्रांसलेट करके दिखाता हूँ। वो सोचती है, तो देखिए यहाँ पे वह सोचती है, ये लड़का है या लड़की, यहाँ पे ती है यानी ये लड़की है, तो लड़की के लिए हम लोग क्या यूज़ करते हैं, सी, ठीक है, सी और सी और सोचना का इंग्लिश क्या होता है, थिंक। सोचना का इंग्लिश थिंक होता है, लेकिन वो होता है आपका वी वन। अब आपको यहाँ पे चेक करना पड़ेगा ये वी वन लगेगा सी के साथ या वी फाइव। तो यहाँ पे चेक करिए, ही सी इट यहाँ पे जो, यहाँ पे जो मैंने लिखा है वो यहाँ पे है, हाँ है, ये देखिए यहाँ पे सी है, यहाँ पे भी सी है, यानी इसके साथ क्या लगेगा, वी फाइव लगेगा। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, थिंक के बदला थिंक्स हो जाएगा। क्या होगा, थिंक्स, एस लग जाता है। देखिए जब भी आप वी वन को वी फाइव में कन्वर्ट करते हैं, जब भी आप बदलते हैं तो हमेशा एस या ई एस लगाते हैं। जो वी वन रहता है उसमें एस या ई एस लगाते हैं। जैसे आपका प्ले यानी खेलना आपका एक वर्ब है, उसका अगर आप वी फाइव बनाएंगे तो इसमें एस लग जाता है, इसमें एस लगता है। लेकिन अगर आपका जो मैं एक एग्जांपल लेता हूँ जिसमें ई एस लगता है, जैसे गो, गो को आप वी फाइव में बदलेंगे तो ई एस लग जाएगा यहाँ पे, और इसमें सिर्फ एस ही लगा। तो ये जब आप वर्ब फॉर्म से उल्टाएंगे तो वहाँ पे आपको ये कॉन्सेप्ट जो है वो क्लियर हो जाएगा कि कहाँ पे एस लगाना है और कहाँ पे ई एस लगाना है। अभी मैं दो तीन एग्जाम्पल और करा देता हूँ जिससे आपका ये पूरा कॉन्सेप्ट जो है वो simple present tense का वो क्लियर हो जाएगा। तो देखिए simple present tense होने के लिए आपको लास्ट में ता ती ता ते ती, ता ती ती आपको तीनों मिलना चाहिए, तीनों में से कुछ आपको एक दिखेगा। अगर आपको नहीं दिख रहा है यानी ये simple present tense नहीं है तो वो अभी आप ट्रांसलेट नहीं कर पाएंगे, क्योंकि आप पूरा जब तक कोर्स नहीं करेंगे तब तक कैसे होगा। आपको हर एक चीज़ का अलग-अलग जो पहचान है वो मिलेगा, क्योंकि हर एक आदमी हर एक रंग का कपड़ा पहनता है, वैसे ही हर एक जो tense है वो हर एक रंग का पहचान दिखाता है, ठीक है ना। जैसे इसमें ता ते ती दिखेगा लास्ट में। जैसे मैं आपको एक example देता हूँ, सिंपल example लेता हूँ, मैं सिंपल, सिंपल लेता हूँ, जैसे मैं जाता हूँ, अभी मैं सिंपल example ले रहा हूँ, धीरे धीरे इस, इस example को हार्ड करता जाऊँगा, ठीक है। देखिए मैं जाता हूँ तो मैं का इंग्लिश क्या होता है, आई। अब आई के साथ वी वन या वी फाइव लगेगा, तो देखिए ही सी इट में तो आई आता नहीं है, यानी वी फाइव तो नहीं लगेगा, यानी वी वन ही लगेगा। तो जाना का इंग्लिश क्या होता है, गो। तो सिर्फ यहाँ पे आप गो ही लिख देंगे क्योंकि वी फाइव तो आपको लगाना नहीं है। अगर यहीं पे example रहता है कि वह जाती है, देखिए अगर यहाँ पे रहता कि वह जाती है तब आप क्या करते हैं, तब तो पहले यहाँ पे, वह का इंग्लिश क्या हो जाता है, सी, लड़की के लिए तो सी, तो सी, जाना का क्या होता है, गो। बहुत बच्चे यहाँ पे क्या करेंगे, सी गो लगा दिए, हो गया, सही हो गया ये, लेकिन ये रॉन्ग है। क्या है, रॉन्ग है। असली क्या होगा, एकदम जो सही होगा वो क्या होगा, तो देखिए मैंने आपको यहाँ पे बताया हुआ है कि ही सी एट के साथ क्या लगता है, वी फाइव, यानी यहाँ पे ही सी एट है यानी वी फाइव लगेगा। तो गो का वी फाइव क्या होता है, मैंने अभी यहाँ पे आपको बताया है क्या होता है, गोज होता है। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, सी गोज। और यही क्वेश्चन सब आपको मिलेगा कहाँ पे, तो आपको जो भी कॉमन एरर आता है ना गवर्नमेंट जॉब का, उसमें आपको मिलेगा, लेकिन इतना ईजी नहीं रहेगा, आपको लंबा सेंटेंस दिया रहेगा, उसमें कहीं पे ये ऐसा ई एस या फिर कुछ ऐसा ग्रामेटिकली एरर करके देगा, आपको वहाँ पे फाइंड करना है, ठीक है। तो जब आपका पूरा बेस मजबूत होगा तभी आप पहचान पाएंगे, नहीं तो नहीं पहचान पाएंगे, ठीक है ना। तो देखिए तो ये तो आपका हो गया सिंपल सेंटेंस, ठीक है ना। इसमें अभी आपको नहीं नहीं लगा हुआ है, ठीक है ना। उसके बाद अगला जो वीडियो होगा उसमें मैं आपको बताऊंगा निगेटिव सेंटेंस के बारे में। और इस टाइप का जो सेंटेंस होता है जिसमें नहीं नहीं लगा रहता है, इस सेंटेंस को हम लोग बोलते हैं अफर्मेटिव सेंटेंस। क्या बोलते हैं? अफर्मेटिव सेंटेंस। आप लोग लिख लीजिएगा, क्या बोलते हैं? अफर्मेटिव सेंटेंस। Hindi में बोलते हैं इसको सकारात्मक वाक्य, ठीक है। आप Hindi लिखना चाहें तो नीचे लिख सकते हैं सकारात्मक वाक्य, यानी जिसमें नहीं नहीं लगा होना चाहिए, ठीक है। जैसे अगर यहाँ पे रहता कि मैं नहीं जाता हूँ तो इसका अलग बनेगा, वो मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा, क्योंकि एक वीडियो में अगर मैं बताने बैठ गया तो वीडियो काफ़ी लंबा बन जाएगा और आप लोग नहीं देखेंगे, ठीक है। तो आप लोगों को मैं कुछ होमवर्क दे रहा हूँ जो आप लोगों को बनाना है खुद से, तो आप लिख लीजिए होमवर्क में, आप लोग लिख लीजिए। जैसे वे लोग, वे लोग का इंग्लिश होता है दे, वे लोग जाते हैं। आप मुझे कमेंट में बना के भेज सकते हैं, मैं आपका कमेंट ज़रूर से ज़रूर देखूंगा, ठीक है। हम लोग का इंग्लिश होता है वी, हम लोग पढ़ते हैं, ठीक है, हम लोग पढ़ते हैं। जैसे रहेगा मैं, मैं बाज़ार जाता हूँ, बाज़ार का होता है मार्केट, मैं बाज़ार जाता हूँ, ठीक है। जहाँ भी जाएंगे टू लगा के जाएंगे, ठीक है ना। कैसे, तो मैं आपको एक एग्जांपल दिखाई देता हूँ। जैसे आई, पहले मैं का क्या लगाऊंगा, आई। जाना का इंग्लिश क्या होता है, गो। और देखिए भी वन लगाऊं या भी फाइव, तो देखिए ही सी इट में तो आई आता नहीं है, यानी भी वन ही लगेगा, तो हो जाएगा आई गो। जहाँ भी जाएंगे टू लगा के जाएंगे, जैसे मार्केट जा रहे हैं तो टू मार्केट, स्कूल जाएंगे तो टू स्कूल, ऐसे बनाते हैं, ठीक है। तो नेक्स्ट example अब लिखिएगा आप लोग अपने कॉपी में, मैं स्कूल जाता हूँ, ठीक है। अब फोर्थ example लिखिएगा, वह, वह स्कूल जाती है, ठीक है, वह स्कूल जाती है। तो देखिए सबके अंत में आपको ता ते ती मिलेगा कुछ से कुछ, ठीक है ना, तभी आप इसको ट्रांसलेट कर पाएंगे। और लास्ट में आपको है दिखेगा, ये तो मैंने आपको पहले बता दिया, है का कोई फॉर्म दिखेगा। तो अभी मैंने चार example यहाँ पे दे दिया है। अब, अब और आप अपने से भी लेके प्रैक्टिस कर सकते हैं। जैसे मैं जाता हूँ, simple example आपको अभी लेना है, मैं जाता हूँ, मैं सोचता हूँ, वो सोती है, मैं सोता हूँ, इस टाइप का आपको सेंटेंस बनाना है खुद पे, खुद से घर पे। और, और हो सके तो आप कमेंट में मुझे पूछ सकते हैं, और अगर आपको कहीं पे अभी भी डाउट है तो आप मुझे कमेंट में ज़रूर बताएं, मैं उस पर स्पेशल वीडियो आप, आप लोगों के लिए अपलोड कर दूंगा, ठीक है ना, क्योंकि मेरा मकसद है कि आप इंग्लिश बोल पाएँ, ठीक है। तो thank you so much for watching this video. अगले वीडियो में आपको बताने वाला हूँ नेगेटिव सेंटेंस के बारे में। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए।